नदियों की सफाई गंगा और यमना की सफाई इनका हाल तो ऐसा हो गया है कि जोंजों दवाकी और मर्ज बढ़ता गया आज तक नदियों की सफाई पर विश्यसकर गंगा और यमना की सफाई पर हजारों करोड रुपे खर्च कर दिये गए हजारों करोड और सुप्रिम कोट द्वारा भी लगातार उस पर वाच किया जा रहा है उस सब के बावजूद भी सुप्रिम कोड की डारेक्शन के बावजूद भी और उसमें केंद सरकार द्वारा हलपना मा दिया जाने के बावजूद एफिडेविट दिया जाने के बावजूद भी आज की तारिक में गंगा और यमना दोनों पहले से और बत्तर हो गई हैं और नदी कहना आप ठीक नहीं होगा गंदे नाले में तबदील होती चलिए जा रही है आखिर सरकार इनसाफ क्यों नहीं करवा पा रही है जो इस गंगा और यमना के किनारे पर या जितने भी नदियां है इनके किनारे चाहे केंट्स की सरकार हो या राज्य की सरकार हो क्यों ना जितना भी पानी उसमें पढ़ता है उसको ट्रीट करके डाला जाये जहां से भी नानें निकलते हैं जहां से भी गन्दा पानी आता है उसको पूरी तरह से ट्रीट करके ही नदियों में डाला जाए सरकार को दिकत क्या है क्या सरकार अपने कानून का सक्ती से पाला नहीं करवा सकती या कहीं ऐसा तो नहीं कि सरकार उन्हीं उद्योग पतियों के साथ मिली हुई है और उन्हीं लोगों के साथ मिलकर जो पैसा है उसको हड़प लिया जाता है अगर हजारों करोड रुपिया जो नदियों की सफाई के लिए आता है गंगा यमना की सफाई के लिए आता है वो जाता कहा है क्या कानून कमजोर है क्या सरकार कमजोर है अगर उत्तर प्रदेश के ह बात करें तो एनकाउंटर जो योगी जी ने चला रखा है क्या यह एनकाउंटर निर्दोश लोगों के लिए है यह जो बड़े-बड़े उद्द्योग पती हैं जो गंदा पानी डालने हैं और जो शाद उन सभी बड़े गुनेगार हैं उनके लिए नहीं है क्या सरकार अप लग से बना रखा है उमा भारती जी को उसका लग मंत्री बना रखा है उस सब के बावसूद भी जब 2014 में प्रधान बंत्री मोदीजी आयते भाजपसर कराई थी आजकी तारीक में गंगा और यमना उससे भी बुरी हालत में बत्र हालत में हो गए हैं उन्हें पानी नहीं बहता, जहर बहता है क्या हम इतना भी नहीं कर पाएंगे डिजिटल इंडिया गस अपना देखने वाले स्मार्ट सिटी की बात करने वाले बुलट ट्रेन की बात करने वाले मानने मोदी जी अगर इमांदारी से आप और आपकी राज्य सरकारे, 19 राज्यों में आपकी सरकारे है और गंगारी अमना की किनारे पढ़ने वाली सभी सरकारे आपकी सरकारे है अगर हम इमांदारी से इस पे काम करें और पूरे ट्रीटमेंट प्लांट लगा कर उनका पानी नदियों में जाने दें तो शार्त कुछ भला हो जाएगा नहीं तो देश बरवादी के कगार पर है और ये नारा जो आप देते हैं ना बड़े बड़े नारे इन नारों को देना बंद करें आपसे निवेदर हैं कि काम करें ये देश की जनता देख रही है हर कोई आपको देख रहा है कि आप कितना कह रहे हैं और कितना कर रहे हैं इन नदियों को मरने मत दीजिए क्योंकि ये याद रखिए कि अगर ये नदियां मर गई तो जिन्दा हमें से कोई नहीं रहेगा